आज भाई भाई एक दुसरे का दुस्मन बन जाए उतना जहर नफरत एक सोची समझी शाजिस के तहट दिल्ली और नागपूर साथ में मिलकर फैला रहा है कि 3,000 किलो का ड्रक्स 15-20 लाख बेरुजगार युवा को नशे की चुंगाल में फसाने के लिए अदानी के ऐरोपोर्ट पर उतर रहा है मान ये प्रधान मंत्री जब अमरीका से वापस आते है तो भाई विस्टा का काम ठीक ठाक चल रहा है न नई पार्लामेंट का वो देखने के लिए जाते है किसान को मिलने के लिए नहीं जाते है साथियो जो कहानी गुजरात से शुरू हुई उस कहानी ने पिछले 6-7 साल में इस मुल्क में क्या उत्पात मचाया है वो अब आपके हमारे सब के सामने है एसा नेशन एक राष्ट के तौर पर हम एक unprecedented अभूत पुर्व क्रैसिस से गुजर रहे है ऐसा संकट इस मुल्क ने पहले कभी नहीं देखा हमारे समविधान पर हमला है दिल्ली की सडकों पर समविधान की कोपी को जलाया जाता है हमारे idea of India पर हमला है हमारे देश के लोक तंत्र के उपर हमला है आज भाई भाई एक दुसरे का दुस्मन बन जाए उतना जहर नफरत एक सोची समझी शाजिस के तहट दिल्ली और नागपूर साथ में मिलकर फैला रहे है इस परिस्तिती में एक पॉलिटिशन के तौर पे नहीं बतोर एक भारतिय नागरिक मैं अपने आपको यह जब सवाल पुछता हूँ कि मेरा fundamental, foremost, responsibility, duty क्या होना चाहिए तो अंदर से जवाब यही आता है कुछ भी करके इस मुलके समविधान, लोक तंत्रे और idea of India को बचाना चाहिए और यदि उसको बचाना है तो मुझे उनके साथ खड़े रहना है जिसने स्वतंतरता के आंदुलन में नकिवल contribute किया है, उसको lead किया है अंग्रेचों को यहां से खदेड कर दिखाया है और इसलिए आज में इंडिन नेशनल कॉंगरिस की मंच पर आपके साथ खड़ा हूं एक टेक्निकल कारण के चलते मैं फॉर्मली पार्टी इसलिए जॉइंट नहीं कर सकता क्योंकि मैं एक निर्दलिय विधायक हूं इफ आई जॉइन अपार्टी मैं इस विचार के साथ हूं ना यह सबसे प्रमुख बात है मैं इस मुहीं मिशन और संगर्स के साथ हूं यह सबसे महत्वपूर बात है बाकी की फॉर्मलीटी तो आने वाले महिनों में भी हो जाएगी और राहुल जी ने भी कहा कि वो जो परचा भर के सदस्या लेने की बात है वो तो कल भी कर लेना अभी अपने मत्खशित्र के लोगों के साथ खड़े रहू तो मैं फॉर्मली नहीं हूं लेकिन इस विचार के साथ आज जुड़ चुका हूं और बाइस का चुनाओं में कॉंग्रेस के सिंबोल से ही लड़ूंगा और उसके सारे केंपेंज का हिस्सा रहूंगा और गुजरात के संदर्व में आज साथी हार्विक हमारे बीच में मौजुद है तब कहना चाहता हूं कि आज राष्टी इस तर पे जो हो रहा है वो सब कुछ को हम लोग गुजरात में देख चुके है जेल चुके है आप सभी पत्रकार साथियों के बीच में बड़ी चिमता के साथ ये कहना चाहता हूं हमारी पार्टी निस मुद्दे को उठाया है कि 3,000 किलो का ड्रक्स 15-20 लाख बेरुजगार युवा को नशे की चुंगाल में फसाने के लिए अदानी के एरोपोर्ट पर उतर रहा है आज जब महिंगाई और बेरुजगार उसके चर्म सीमा पर है तब गुजरात और देश की बेरुजगार युवाओ को रोजगार देने के बजाए ये फासिवादी ताकते चाहती है कि रोजगार तो ना मिले उनको नशे के हवाले में जोख दिया जाए तो इन सारी परिस्तितिों में यदि बाबा साब अंबेड करके समविधान को बचाना है हमारे आईडिया ओफ इंडिया को बचाना है बगजट सी को जब मुकद मेरी की कार्यवा के दौरां पूछा गया कि क्रांथी क्या है तब शाहीद आजम ने कहा था कि करांथी से हमार मतलब है किसानों और मजदूरों के हाथ में सकता मान ये प्रधान मंतरी जब अमरीका से वापस आते है तो भाई विस्टा का काम ठीक ठाक चल रहा है न नई पार्लामेंट का वो देखने के लिए जाते है किसान को मिलने के लिए नहीं जाते है तो किसान हो मजदूर हो दलीत ह हो आदिवासी हो महिला हो सब के उपर एक जो अनप्रेसिडेंटल हमला है इसको रोकने के लिए मैं भारत की जंता को भारत के 21 करोड दलीतों को और सारे लाखो करोडों युवाओं को अपील करता हूँ सेंस ओफ अरजनसी के साथ अभी वक्त नहीं है कूद पढ़िये एक नया अंदुलन छिडने वाला है स्वतंत्रता के अंदुलन की जो रौनक थी वो जो चार्म था वो जो माहोल था हमको वो रिक्रियेट करना पड़ेगा यहां पर तमाम वो लोग जो सचमुच मानते कि देश को बचाना है उन सभी को हम अपील करते है कि इस प्लेटफॉम के डीप सुरूट से तो साथ में मिलकर हम लोग लड़ेंगे संगर्श करेंगे और इस मुल्क को बचा पाएंगे आप तमाम साथियों का में दुबारा स्वागत करता हूं और दुबारा इस प्लेटफॉम के माद्यम से पुरे देश की जनता को अपील करता हूं सेंस ओफ अर हो युवा इस प्लेटफॉम में जुड़े आईनसी के साथ सुड़े कॉंगरेस पक्ष के साथ जुड़े इसके लिए लग जाएंगे